Hello everyone, welcome to Futurekul. कैसे हैं आप सभी लोग? तो जैसा आपके सामने ये दिख रहा है <clears throat> 2022 में जो एग्ज़ाम हुए थे, यानी जिसका भी मेंस एग्ज़ाम होने वाला है, उसके 40 सेट आपके सीजीएल 2022 में आए थे। उन 40 सेट का सोल्यूशन के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों का मोटो ये नहीं है कि सभी सेट्स को सॉल्व करना। मोटो है कि किसी भी पेपर को आप अगर मिनिमम समय में लगाना चाह रहे हैं कि 10 मिनट के अंदर कैसे सॉल्व होगा, तो किस क्वेश्चन, जैसे 25 क्वेश्चन हमारे पास आते हैं, तो कुछ क्वेश्चन को कैसे आप जल्दी लगा सकते हैं, किस भी क्वेश्चन में टाइम भी ज़्यादा लग सकता है। तो अब 25 क्वेश्चन को अगर आपको 10 मिनट में सॉल्व करना है तो किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे। जैसे आने वाला एग्जाम आपके सामने MTS का है, CHSL है, CPO है, CGL मेंस है, तो वहाँ पे भी देखिए आपको क्वेश्चन में तो बहुत ज़्यादा चेंजेस है नहीं, 25 है तो उसमें 30 आ जाएगा, तो लगभग सेम ही चीज़ है। <clears throat> तो यहाँ पे कैसे आप अपना टाइम को सेव करते हैं, अगर आप मैथ्स पहले से पढ़े हुए हैं और आपको चाहिए स्पीड, तो हम वही क्वेश्चन लगाएंगे जो आपके एग्जाम में आए हैं, और इससे लेटेस्ट कोई क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है जब तक एग्जाम अभी नहीं हो जाता है मेंस का। तो क्वेश्चन देखते हैं पहला, ये हमारा 3 तारीख वाला शिफ्ट का है, ठीक है। और क्वेश्चन में देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया है, एक समबाहु त्रिभुज एबीसी में डी भुजा बीसी का मध्य बिंदु है, यदि बीसी की लंबाई 8 सेंटीमीटर है तो त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ ये मध्य बिंदु हो या ना हो उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई का सिर्फ एक छोटा सा फार्मूला होता है कि ऊंचाई के लिए अगर हमारे पास क्या होता है root three by two A, अगर ये हाइट आपको पता है समबाहु त्रिभुज के अंदर में, तो हम ए की वैल्यू रख देंगे। अब भुजा तो बीसी का मध्य बिंदु डी दिया है, उससे कोई फर्क पड़ता नहीं। बीसी की लंबाई तो 8 दे ही दी है ना, तो यहाँ 8 रख देंगे, root three by two into में एट, तो ये कितना आ जाएगा फोर रूट थ्री, कितना आ जाएगा फोर रूट थ्री, सीधा सीधा आंसर आ जाएगा, इसमें कुछ करना नहीं पड़ा। तो कॉमन सी चीज़ें देखिए, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है और ना ही कोई है कि अगर हमारे पास ज्योमेट्री क्वेश्चन आते हैं और एग्जाम में, तो इसके लिए हमको उसके थ्योरी या उसके बेसिक जो रिलेटेड फार्मूले होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। क-, हमारा जो स्पीड कहाँ बनता है, ट्रिक कहाँ अप्लाई होता है, जैसे उसके कैलकुलेशन होता कुछ तो वहाँ पे आंसर ढूंढने होते तो हम सो-, सोचते उसमें क्या हो सकता था, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट तो आपको पता ही होना चाहिए, तभी आप उसमें स्पीड तभी आप बढ़ा सकते हैं। कुछ क्वेश्चन होते ही सिंपल हैं, उसमें आपको, हमको तो नहीं लगता कोई ट्रिक लगाने की जरूरत है। जैसे आपके सामने मैं एक पेपर सॉल्व कर रहा हूँ, अब यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे आप 10 मिनट के अंदर क्वेश्चन कर सकते हैं। और क्योंकि एक पेपर में तो आपको सभी चीज़ें मिलती हैं, हर एक टॉपिक के क्वेश्चन आ जाते हैं लगभग अगर देखा जाए तो। तो यहाँ देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दोपहर 12:30 बजे एक चोर बाइक चुरा के ले गया और 48 की गति से भागा, और लेकिन आधे घंटे बाद चोरी का पता चला, यानी आधे घंटे तक तो भाग चुका है। तो 48 की स्पीड है, तो एक घंटे में 48 जाएगा तो आधे घंटे में कितना चलेगा, 24 किलोमीटर, मतलब वो 24 किलोमीटर आगे निकल चुका है इस समय तक, 24 किलोमीटर आगे उससे जा चुका है। अब जो पीछा करने निकला है दूसरा बाइक से, वो अंठावन की स्पीड से चल रहा है, अंठावन की स्पीड से। तो अंठावन की स्पीड का मतलब हो गया कि कितना ज्यादा स्पीड से चल रहा है, बस वही देखना आपको, क्योंकि अगर दोनों सेम स्पीड से चलेंगे तो पकड़ ही नहीं पाएंगे कभी। तो इससे ये ज्यादा कितना है, 10 ज्यादा है, तो 10 की स्पीड से अगर इसको पीछा करेगा तो इसका टाइम लग जाएगा 2.4, टू पॉइंट फोर आवर्स। तो अब दो, दो दशमलव चार घंटे लगने वाले हमको, दो दशमलव चार घंटे लगेंगे। तो ये साढ़े बारह तो चुराया था, आधा घंटा बाद निकला है एक बजे, तो एक में दो घंटा जोड़ लेंगे तो तीन बज जाएगा, तीन और पॉइंट फोर को अगर हमको घंटे में बदलना है तो इसको साठ से गुणा कर मिनट में बदलना है, तो ये छः चौके चौबीस मिनट, तो ये हमारे पास कितना आ गया, तीन बज के चौबीस मिनट। कौन सा, तीन बज के चौबीस मिनट, यानी ऑप्शन नंबर डी। बहुत कॉमन से थिंक विदाउट थिंक वाला मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है ऐसे क्वेश्चनों में। हमको देखा कि हाँ आधा घंटा निकल गया, चौबीस चला गया, दस ज़्यादा है, दस से भाग देंगे, दो दशमलव चार आ गया, दो घंटा वो और दशमलव चार को साठ से गुणा किए चौबीस मिनट, मतलब दो घंटा चौबीस मिनट बाद पकड़ लेगा, एक बज रहा है तीन बज के चौबीस मिनट। मतलब ये कॉमन क्वेश्चन, इसमें लिखने की कोई जरूरत नहीं होती एग्जाम में, क्योंकि यहाँ पे टाइम नहीं देना। और बहुत सारे अच्छे क्वेश्चन भी आते हैं बीच बीच में, जैसे अगर पच्चीस क्वेश्चन है तो चार पांच क्वेश्चन उसमें क्या होते हैं कि अच्छे होते हैं, बाकी आपके क्या होते हैं औसत वाले क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको ईजी तरीके से लगा सकते हैं। जैसे तीसरा क्वेश्चन आप तो अपने सामने देख पा रहे हैं कि तीसरा क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि ये है सिमिलरिटी है क्वेश्चन, कि जैसे ये सिमिलर सिमिलरिटी में बोला कि त्रिभुज ए बी सी एक है और एक त्रिभुज एफ डी और ई है, जैसे जैसे दिया वैसे लिखते हैं, जैसे ए बी सी लिखा, एफ डी लिखा, तो वैसे एफ डी ई लिखेंगे, सिमिलर है। ए बी की वैल्यू नौ दिया है, ए सी की वैल्यू ग्यारह दिया है, डी एफ की वैल्यू हमारे पास सोलह दिया है, डी ई की वैल्यू हमारे पास बारह दिया है। तो पूछा है बी सी की लंबाई क्या होगी, बी सी की लंबाई मतलब इसकी लंबाई हमने एक्स मान लिया, तो जो इसका वाला भुजा लेंगे ना, जैसे नौ लेंगे तो इसका वाला भी वही उसी के साथ वाला ले लेंगे, सिमिलर है तो। फिर अगर इसका हमको एक्स निकालना है, एक्स लेंगे तो इसमें यहाँ एक्स है तो यहाँ पे नीचे में क्या है बारह है, बस सॉल्व कर लीजिए, जो कट जाए काट दीजिए, चार से तीन बार, चार से चार बार, अब ये इसका गुणा हो जाएगा नौ गुणे तीन सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस बटा में चार। अब इसको भाग दे देंगे तो चार छंग चौबीस, छः सही तीन बटा चार सेंटीमीटर, जैसा ऑप्शन में दिया होगा वैसा कर लेंगे, पॉइंट में दिया होगा तो पॉइंट में कर लेंगे। तो छः सही तीन बटा चार यानी ऑप्शन नंबर हमारे पास क्या होगा, डी वाला यहाँ पे सही होगा। एक बेसिक सही है, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, मतलब ये भी आपका लो लेवल वाला क्वेश्चन है, इसमें कोई ट्रिक की जरूरत नहीं, ना तो ऐसी कैलकुलेशन है जहाँ पे आपको सॉल्व करने की जरूरत पड़े, ठीक है, ईजी तरीके से आप कर सकते थे। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, क्वेश्चन नंबर चार में कि दो बेलन की त्रिज्याएं एक और चार के अनुपात में है, उनकी ऊंचाई का अनुपात दिया है, उनके आयतन का अनुपात क्या होगा। अगर आपको फार्मूला पता है तब आप इतना स्पीड लगा सकते हैं, क्योंकि त्रिज्याएं जो होती हैं बेलन में वो आर स्क्वायर होता है, हाइट एक बार आता है आर स्क्वायर एच, तो आर दो बार आएगा, तो यानी जो रेडियस होंगे ना उसका स्क्वायर होगा, जो रेडियस होंगे उसका क्या होगा, स्क्वायर होगा। तो एक का स्क्वायर और चार का स्क्वायर, हाइट इनके साथ क्या होगा, एक बार गुणा हो जाएगा। देखिए क्योंकि एक ही बार है ये, चार से एक चार कट गया, यहाँ बचा एक, यहाँ बचा बारह, यहाँ बचा एक, यहाँ बचा बारह, यानी कितना टाइम लगेगा, दो तीन सेकंड लगेगा, ठीक है, अगर आपको पता है तो। पूरा फार्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, पाई है पाई तो वह दोनों में कॉमन है, अनुपात पूछा है तो कट जाएगा। आर दो बार है इसलिए आर का दो बार हमने लिखा, ऊंचाई एक बार थी एक बार, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पे क्या होगा, एक और बारह का अनुपात। दूसरा चीज, इसके बाद हमारे पास एक ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि X plus one by x की वैल्यू टू कॉस थीटा है। अब ये जो होता है ना कि अगर कभी भी x plus one by x आपके पास दिया हो के और हमको क्यूब में जाना होता तो हमारे पास एक तरीका होता है कि हम क्या करते हैं के का क्यूब और इसी का तीन गुना घटा लेते हैं। तो यहाँ पे इस बार टू कॉस थीटा दिया हुआ, ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा का मिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। ये अलजेब्रा भी है और ट्रिग्नोमेट्री भी है, दोनों ध्यान देना, इसमें एक नहीं है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो नंबर उसका स्क्वायर कर क्यूब कर लेंगे, तो क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा ये एट कॉस क्यूब थीटा, और माइनस में क्या होगा, फिर इसी में तीन गुना करके घटाना, इसमें तीन गुना छह आ जाएगा, कितना आ जाएगा सिक्स कॉस थीटा। अगर यहाँ से दो चाहे तो कॉमन भी ले सकते हैं, तो ये आ जाएगा four cos cube theta minus में अगर दो ले लेंगे तो थ्री कॉस थीटा। तो ये कॉस टू हाँ कॉस थ्री थीटा का फार्मूला होता है। अगर फार्मूला में अगर आंसर जैसा दिया हो तो, तो ये हम लिख सकते हैं टू कॉस थ्री थीटा, ऐसे भी बना सकते हैं। अगर फार्मूला में लिया हो या तो आंसर यही दिया होगा तो यही कर लेंगे। ऑप्शन देख लेते हैं कि ऑप्शन हमारे पास क्या है। बाकी जिनको ये सेट्स चाहिए तो आपका ये सेट्स ऑलरेडी अपलोड भी है एप्लीकेशन पे भी, जिनके पास एप्लीकेशन भी नहीं ढूंढ पा रहे हैं वो क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप हमारा maths by DP Singh नाम से, उस पर जाएंगे तो वहां पे आपको ये मिल जाएगा सेट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास टू कॉस थ्री थीटा वाला फार्मूला हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं टाइम, अभी तक कोई कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन नहीं मिला, ठीक है, जो आपके एग्जाम में आते हैं। देखिए एक्चुअल क्वेश्चन पे ही हम ट्रिक लगाएंगे जो भी होगा, कि जहां पे क्वेश्चन में लगेगा कि बड़े क्वेश्चन है तो वहां पे कैसे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब ए बी किसी काम को छह घंटे में करते हैं, ए और बी मिलके किसी काम को छह घंटे में करते हैं, जब तीनों आ जाते हैं ए बी सी भी तो चार ही घंटे में हो जाता है। दोनों का एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा, छह चार से कटने वाला नंबर बारह ले लीजिए कि ये दो बार में कट रहा है, ये तीन बार में कट रहा है, तो ये इन दोनों की जो क्षमता है ना वो कितनी है, दो है, तो इसकी क्षमता कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी, क्योंकि सी की क्षमता एक है। तो सी का ही पूछा कि सी अकेले काम करेगा तो एक दिन में एक करेगा तो बारह काम करने में बारह दिन लग जाएंगे उसको, या बारह घंटे लग जाएंगे, जो भी दिया होगा, घंटे में दिया तो घंटे में आंसर आएगा, दिन में दिया होगा तो दिन में। ये भी ईजी था, ये भी तीन चार सेकंड वाला क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जैसे अगर डीआई वाले क्वेश्चन आते हैं तो डीआई क्वेश्चन में क्या होता है, इसमें कैलकुलेशन आते हैं आपके पास, ठीक है। कुछ डेटा दिया होगा आपको एक ग्राफ बना के, जैसे ये पाई चार्ट है, तो पाई चार्ट क्या होता है, एक सर्कल होता है, तो इसमें दो तरीके से क्वेश्चन मिल सकते हैं, या तो एंगल बेस पे मिलेंगे, तो एंगल दिया होगा तो ये पूरा 360 डिग्री होगा, परसेंटेज दिया होता तो 100 से ज्यादा नहीं आता है, तो इन दोनों में से कोई एक ही मिलने वाला आपको। तो क्वेश्चन में क्या बोला है कि सात वस्तुओं पे किए गए व्यय को दर्शाता है, इन सात वस्तुओं में कुल व्यय जो है वो छत्तीस सौ रुपए है। तो सातों वस्तुओं में इनसे कुछ रिलेशन वाले क्वेश्चन है, वो यहाँ पे है क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या दिया, यदि P और Q द्वारा कि, आ, किया गया औसत व्यय कितना होगा, तो ये इनके व्यय की ही बात है। किसके बारे में, P और Q। P और Q है कहाँ पे, तो P यहाँ पे है और Q यहाँ पे है, तो दोनों का औसत व्यय का मतलब दोनों को जोड़ लीजिए, सत्तर और एक सौ बीस, एक सौ नब्बे बटे में दो, दो संख्याएं तो दो से भाग देंगे, इतना डिग्री आ जाएगा, इतना डिग्री आ जाएगा। इसको आप काट भी लीजिए कि दो नौ अट्ठारह और ये दो पच्चे दस, पंचानवे डिग्री इनका औसत आ जाएगा अगर देखा जाए तो। तो हमको पंचानवे डिग्री की वैल्यू चाहिए और क्वेश्चन में कितना दिया है, 360 डिग्री की वैल्यू क्वेश्चन में दिया था 3600, कितना दिया था 3600 रुपया। कितना से गुणा किया गया है, 10 से गुणा किया, तो इसमें भी कितना से गुणा करेंगे, 10 से, और आंसर कितना आ जाएगा 950। बस इतना ही करना था, बेसिक सा। देखिए पूरा जो सर्कल है ना उसकी वैल्यू दिया है 360 डिग्री होता है, वो दिया था 3600 रुपया लोग खर्च करते हैं, लेकिन जो हमारे पास व्यय आया है इन दोनों का, लेकिन औसत बोला था, तो इसमें देखिए रे-, औसत रेशियो परसेंटेज ज्यादातर यही होता है, यूज तो कुछ भी चैप्टर हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चनों में डीआई में आपके पास यही वाले आते हैं, औसत होगा या तो रेशियो होगा या तो परसेंटेज का यूज होगा। तो ऐसा नहीं कि इसको परसेंटेज में बदलिए, इतना करने की जरूरत नहीं है। पूरे 360 डिग्री का मान दिया थी 3600, ये 10 गुना पे, तो जो भी डिग्री आएगा उसमें 10 से गुना करेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछता कि बताइए आर कितना खर्च करता है, तो ये 10 से गुना हो जाएगा, लीजिए ये 500 खर्च करता है। एस कितना खर्च करता है, तो इसमें हम 10 से गुणा कर लेंगे, ये 100 खर्च करता है। तो कुछ भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत आसानी से कर सकते हैं। हम मेंसुरेशन भी आएगा, बिल्कुल आएगा, मेंसुरेशन में भी करेंगे हम लोग। जैसे अगर ट्रिग्नोमेट्री वाले क्वेश्चन आ जाए आपके सामने, बोला कि इसको थीटा इस प्रकार लिखा जाता है तो इसको कौन सा आंसर में बराबर होगा, मतलब बराबर के बारे में पूछा, तो कभी इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं एग्जाम में। आपको हमेशा ऐसे क्वेश्चनों के लिए, हाँ ऐसे क्वेश्चनों के लिए हमेशा थीटा की वैल्यू पुटिंग कर लेते हैं। जैसे अगर थीटा की वैल्यू 90 रख ले, सपोज करिए कि 90 डिग्री, तो 90 रखने पे साइन 90 की वैल्यू 1, कॉस की वैल्यू 0, मतलब इस पूरे इक्वेशन की जो वैल्यू है वो 1 है, तो ऑप्शन में भी 1 होना चाहिए। तो देखिए अगर यहाँ 90 रखेंगे तो ये 2 और 2 4, 2 और 2 4 में से एक गया तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये 2 में से 2 कट गया, ये 0 हो गया तो ये भी नहीं हो सकता, ये 2 माइनस 2 कट जाएगा तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि ये माइनस वन आ जाएगा। जब तीन ऑप्शन गलत हैं तो चौथा सही होगा क्योंकि 1 ही आना चाहिए, और चौथा ऑप्शन यहाँ देख लेते हैं। इसको सॉल्व नहीं करना है कि एग्जाम में आप सॉल्व करने चले जाएं। और डी देखिए यहाँ पे आंसर भी सही है कि देखिए यहाँ पे रखेंगे तो देखिए ये तो 1 आएगा और ये भी माइनस वन आएगा, ये वाला प्लस वन, तो ये तो कट जाएंगे तो 1 बच जाएगा, और इसलिए ये वाला आंसर क्या होगा, सही होगा। तो ट्रिग्नोमेट्री में वैल्यू पुटिंग करके आप स्पीड बढ़ा सकते हैं अपना, अगर क्वेश्चन वैसा दिया है तो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास देखिए क्या दिया हुआ है कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले तीन वृत्त एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखे गए हैं, ठीक है, तीनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, स्पर्श कर रहे हैं, और इन वृत्तों, इन तीनों वृत्तों के चारों ओर डोरी बांधी गई। अच्छा ठीक है, ऐसा दिया हुआ है। तो इसमें क्या होगा, तो ये बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है। जैसे मान लीजिए तीन सर्कल है, ऐसे एक सर्कल, एक सर्कल और एक सर्कल एक दूसरे को टच कर रहे हैं, और इस पे ऐसे डोर बांधा गया था, ऐसे डोर जाएगा, ऐसे जाएगा, अच्छा ये ऊपर नहीं जाएगा ना, ये ऐसे जाएगा। तो और इनमें क्या दिया है कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या है इनका, इनकी लंबाई निकालनी, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है। त्रिज्या होगा, देखिए अगर इसको ऐसे मिला दें तो ये वाला छः, ये वाला छः, अगर इसको ऐसे मिला दें तो ये भी छः होगा, ये भी छः, अगर इसको मिला दें तो ये भी छः, ये भी छः, अगर इसको यहाँ मिला दिया जाए और इसको यहाँ मिला दिया जाए तो ये छः छः बारह आ जाएगा। इसको यहाँ मिला दिया जाए, यहाँ जहाँ नाइन्टी डिग्री बनेगा, जहाँ टच करते हैं तो ये बारह, ऐसे इसको मिला देंगे, इसको मिला देंगे तो ये भी बारह, तो बारह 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 छत्तीस से तो ज्यादा ही आएगा। तो एक ऑप्शन गलत हो गया कि छत्तीस से ज्यादा वाला, क्योंकि इसमें चौबीस से ज्यादा दिया हुआ है। फिर हमारे पास बचता है कि ये वाला कितना होगा। अगर हम ये वैल्यू निकाल लें किसी भी तरीके से, कौन सी वाली, यहां से लेके यहां तक, ये वाली बच गई हमारी, ये वाली बच गई, ये ब्लैक वाली निकालनी है। तो अगर हम एक निकाल लेंगे तो उसमें तीन से गुणा हो जाएगा, एक निकाल लेंगे तो कितने से गुणा हो जाएगा, तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो जब भी आएगा ये तीन के मल्टीपल में आएगा, तो ऑप्शन में चेक करेंगे तीन का मल्टीपल है तो ये भी है, ये भी है, ये वाला नहीं होगा, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। अब बचे हमारे पास दो ऑप्शन, अब दो ऑप्शन बच गए तो अब यहाँ पे आपको अगर एक ऑप्शन बचता तो आप वहां छोड़ भी देते कि हाँ वही आंसर है, लेकिन अगर दो मिल गए तो आपको उसमें सॉल्व करना पड़ेगा। अब बात आती है कि ये कैसे निकलेगा, ये होता है सरकमफ्रेंस होता है, एक तरीके से चाप बोल सकते हैं, जो भी बोले। तो ये हमारे पास कितना होता है, टू पाई आर होता है, लेकिन ये कितना एंगल है उस पर डिपेंड करेगा। तो एंगल कैसे निकलेगा, अगर समबाहु त्रिभुज है तो ये वाला साठ, ये वाला नब्बे, ये वाला नब्बे, साठ नब्बे नब्बे मिलके कितने हो जाएंगे एक सौ अस्सी, और यहाँ बचेगा कितना एक सौ बीस बचेगा। एक सौ बीस मतलब तीन सौ साठ का एक सौ बीस कितना होता है, तीसरा हिस्सा होता है, कितना होता है तीसरा हिस्सा, इसलिए तीसरा हिस्सा होगा तो हम इसमें क्या करेंगे, इसका तीसरा हिस्सा ही निकालेंगे। तो दो बटा तीन पाई, आर की वैल्यू कितनी है छः, तो तीन से कट जाएगा, ये हमारे पास दो बार है, यानी कि हमारे पास कितना आ जाएगा चार पाई आ जाएगा। कितना आ जाएगा चार पाई, तो चार पाई आ गया, तो ऐसे तीन बार है तो इसलिए कितने हो जाएंगे बारह पाई हो जाएंगे, अट्ठारह नहीं हो सकता, कितना हो सकता अट्ठारह नहीं हो सकता, तो पहला वाला हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए ट्रिक आप अप्लाई करेंगे बहुत अच्छे तरीके से कि अगर हमको x का मान कभी भी दिया हो three plus two root two, ऐसा नंबर आता है, ये ये यहाँ पे बहुत अच्छे से ट्रिक आप अप्लाई कर सकते हैं, टाइम सेव कर सकते हैं। Three plus root two root two मतलब एक ऐसा नंबर दिया होगा दोनों को स्क्वायर करने पे हमेशा अंतर एक आता है। तीन का स्क्वायर नौ और टू रूट टू का स्क्वायर कितना आता है आठ, अंतर एक आ गया, मतलब ये आपका फिक्स हो गया कि ये दोनों एक दूसरे को रेसिप्रोकल बनते हैं अगर इनमें हम वन बाई एक्स निकालते हैं कुछ भी। तो हमको कुछ नहीं करना, अगर यहाँ से कभी भी एक्स वन बाई एक्स चाहिए तो इसी आगे वाले का डबल कर देते हैं, आगे वाले का डबल कर देंगे कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, आधा काम यहाँ खत्म हो गया। फिर हमको पावर को डिक्रीज करना है, क्या करना है डिक्रीज करना है। डिक्रीज का मतलब यहां पावर एक है, यहां पावर एक बटा दो है। पावर आधा करने का तरीका क्या होता है कि जो भी नंबर होता है उसमें या तो दो जोड़ते हैं या तो घटाते हैं। अब जोड़ते कब हैं, जब हमको प्लस में चाहिए, और माइनस में चाहिए तो हम क्या करते हैं दो घटा लेते हैं, और दो घटा के वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो ये छः माइनस दो आंसर आएगा दो। कितना टाइम लगेगा, कॉमन तरीके से निकालेंगे और आंसर आ जाएगा। देखिए बहुत कॉमन सा था, देखिए मैं डायरेक्ट ही देखते ही आंसर बता दिया था कितना होगा, कैसे, तीन का डबल छः, छः में से दो गया चार, चार मतलब दो, बस इतना ही करना है। जैसे अगर मान लीजिए क्वेश्चन ये कुछ और आता है, ऐसे रहता है, यहाँ हम बना देते हैं कुछ और नंबर, हम इसको सात बना लेते हैं और इसको प्लस बना लेते हैं। मान लीजिए ये क्वेश्चन आ गया आपके इस बार, इस बार वाले सेट में, ठीक है। <clears throat> तो इस बार वाले सेट में मान लीजिए सात आता और यहाँ पे कुछ और नंबर होता, सात रहता, तो यहाँ पे ये फोर रूट और थ्री कर लेते हैं, उनचास चार सोलह अड़तालीस, ठीक है। तो अगर हमने इसको ऐसा बना लिया, अब यहाँ हमको प्लस में चाहिए तो हम क्या करेंगे, सात का डबल कर देंगे, कितना, चौदह, पहला डबल हो गया, तो ये वन पे आ गए। और फिर उसके बाद इस बार प्लस में जाना है तो दो जोड़ देंगे और रूट निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा, चार, तब आंसर हो जाता, ठीक है। और ये प्रीवियस ईयर मतलब आया हुआ क्वेश्चन था, इस बार फिर से रिपीट किया दो हज़ार बाईस में, तो वहाँ पे हम लोग कर लेंगे इसको। अब इस क्वेश्चन में भी पाई ग्राफ ही है, लेकिन विजिबिलिटी इसमें नहीं दिख रही है क्या, क्योंकि इस बोर्ड पे तो नहीं आ रही है, कैमरे में हो सकता आ रही हो। चलिए दो भी एक बार पढ़ लेते हैं। देखिए दिए गए राज्यों की जनसंख्या दी हुई है, कुछ ऐसे एरिया है और, और इनका एक दो का, इसको बोलते हैं डबल डीआई। डबल डीआई का मतलब एक डेटा नहीं रहेगा, दो डेटा रहेगा। उसके बाद उसमें मेल फीमेल और पढ़े लिखे लोगों का अनुपात अलग से दिया हुआ है। तो उस पर क्वेश्चन बहुत अच्छे बनते हैं, मतलब ये अच्छा क्वेश्चन हो गया। इसमें आपको टाइम थोड़ा सा देना पड़ेगा। जैसे क्या बोला, यदि वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे गोवा की जनसंख्या में पिछले वर्ष की तुलना में बीस प्रतिशत का, अ, में बीस प्रतिशत और अरुणाचल प्रदेश की जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो उन्नीस सौ संतानवे और में अरुणाचल, गोवा और अरुणाचल की जनसंख्या का अनुपात कितना था। अच्छा ये तो आसान क्वेश्चन हो गया, मतलब अगर देखिए ये एक में बीस परसेंट बढ़ा है, एक में दस परसेंट बढ़ा है, ठीक है। अंठानवे में उन्नीस सौ अंठानवे में, तो उन्नीस सौ संतानवे के बारे में बात करते हैं, बीस और दस, तो यहाँ निकालते हैं, बीस और दस दिया था तो हम आते हैं ऊपर अरुणाचल और गोवा, तो यहाँ पे हमारे पास गोवा जो है, हमारे पास गोवा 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 यहाँ पे दिया हुआ है और अरुणाचल प्रदेश यहाँ पे है। तो ये जो जनसंख्या दी हुई है ना, ये तो उन्नीस सौ अंठानवे की है। देखिए एक गोवा जो हमारे पास है, ये हमारे पास बारह परसेंट जनसंख्या, छोड़िए इसको अलग से सॉल्व नहीं करना है। अरुणाचल प्रदेश में हमारे पास कितना है, पच्चीस परसेंट है। तो ये जनसंख्या ऑलरेडी बढ़ी हुई है, कितनी, दस परसेंट और बीस परसेंट। तो दस परसेंट अगर ये बढ़ा था उन्नीस सौ अंठानवे में, तो ये बढ़ने के बाद है दस परसेंट, दस परसेंट बढ़ने के बाद हो गया है कि दस परसेंट अगर बढ़ के ही हुआ है, और एक हमारे पास बीस परसेंट, बारह ही लिखा ना यहाँ पे, हाँ गोवा था और ये था, तो इसको हम दस परसेंट कम कर लेंगे और इसको हम क्या कर लेंगे, जैसे कोई भी चीज़ अगर दस परसेंट से बढ़ती है तो वापस किसको घटाते हैं हम, एक बटा, अ, हम क्या ग्यारह से घटा लेते हैं, मतलब ये हमारे पास कितना आ जाएगा, अगर इसको वापस दस परसेंट कम करना है तो ये हमारे पास, अ, द-, दस बटे में कितना आ जाएगा, नौ, और ये वाला हमारे पास बीस परसेंट बढ़ी थी तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, पच्चीस, और अगर बीस परसेंट कम करना है मतलब एक बटा पाँच से हमको कम कर लेना, तो इसको तो ऐसे भी कम कर सकते हैं कि पाँच पाँच कम कर लेंगे तो ये सीधा बीस हो जाएगी, ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, अब जो इस ज-, दोनों में कट जाए, तीन से ये तीन बार, तीन से ये चार बार, इसका इसमें गुणा हो जाएगा, ये अनुपात आ जाएगा। लेकिन हाँ, अब ये क्वेश्चन एक बार और पढ़ना होगा कि यहाँ पे क्वेश्चन में जो हमने परसेंटेज लगाया वो सही लगाया कि नहीं, कहीं गोवा वाला अरुणाचल प्रदेश या उल्टा लगा देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। पिछले बीस वर्ष और दस, अच्छा उल्टा लगा दिया हम लोग, बीस परसेंट बढ़ा था पहला वाला, दूसरा वाला दस परसेंट बढ़ा था, ठीक है, कि बारह था तो वो ऐसे बना था कि एक बीस परसेंट बढ़ा था, अगर मान लीजिए बारह था, ये वाला हमारे पास कितना था, पच्चीस था, ये बीस परसेंट बढ़ा था तो इसमें बारह गुणे में हम पाँच बटा में चार कर लेंगे, और इस वाले में दस परसेंट बोला था तो ये दस बटा में क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा, ठीक है। ये उल्टा कर लिया हमने क्योंकि बढ़ाना नहीं है, वापस इनको ले जाना है, तो इनको हम काट लेंगे। जैसे ये चार से कट जाएगा हमारे पास तीन बार, और अच्छा उल्टा भी कर दिया, यहाँ पे कम किया गया है ना, तो ये बढ़ा हुआ था तो ये हमने कम कर दिया, यानी ये पंद्रह आ जाएगा और ये कुछ कटेगा यहाँ पे, तो ये पच्चीस गुणे में दस बटा में नौ, कट नहीं रहा तो पाँच से तीन बार और पाँच से पाँच बार, और कुछ कट सकता है इसमें नौ गुणे तीन सत्ताईस और ये पचास। तो यहाँ से तो आंसर मैच नहीं कर रहा है, यानी कि हमने पूरा क्वेश्चन या तो पढ़ा नहीं होगा। तो एक बार और देख लेते हैं, कहीं इसमें ऐसा तो नहीं कि मेल फीमेल की जनसंख्या के बारे में बोला गया कुछ कि बीस और जनसंख्या वृद्धि हुई थी तो उन्नीस सौ सत्तानवे अरुणाचल और प्रदेश की जनसंख्या गोवा और के अनुपात क्या था। तो यहाँ के हिसाब से देखिए मेल फीमेल के बारे में कोई डिटेल ऐसा नहीं दिया है, तो ये हमारे पास दस परसेंट था और ये पच्चीस परसेंट था। अब ये एग्जैक्ट डेटा लेके लगाएंगे तो फिर तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि दोनों के लिए तो सेम ही है, वो तो कट जाएंगे। जैसे अगर इसका हम पच्चीस बारह परसेंट निकाल भी दें, इसका पच्चीस परसेंट निकाल दें तो वही सेम ही है, तो कट ही जाएगा। तो बारह का एक पच्चीस बीस परसेंट बढ़ा तो हमने इसको वापस कर दिया, तो ग्यारह के मल्टीपल में तो कहीं बनी नहीं रही है, तो ग्यारह तो नहीं आ सकता, हो सकता कुछ ऑप्शन में गड़बड़ी हो, ठीक है, जो यहाँ पे दिया गया है, हाँ ग्यारह पच्चीस वाला। तो भी चलिए दूसरा देखते हैं हम लोग कि सुमन ने पाँच वर्ष पहले सोलह परसेंट, ठीक है, सोलह परसेंट साधारण ब्याज के दर पर लिए गए ऋण को ब्याज के रूप में छियानवे सौ का भुगतान किया, तो उसने कितनी राशि का ऋण लिया था, ठीक है, कितनी राशि का ऋण लिया था ये देखना आप। तो सोलह पचे अस्सी, मतलब अस्सी प्रतिशत उसने ब्याज दिया है, तो अस्सी प्रतिशत की वैल्यू हमारे पास छियानवे सौ है, तो ये इससे बारह बार में कट जाएगा। बारह अठे छियानवे मतलब बारह मतलब और भी मल्टीप्लाई होगा, बारह अठे छियानवे एक सौ बीस, तो बारह का गुणा में ही आंसर आएगा। तो हम यहाँ बारह वाला आंसर देखेंगे, बारह के गुणा में देखिए हमारे पास ना तो ये है, ना तो ये मिलेगा, ना तो ये मिलेगा, तो कौन सा वाला आंसर हो जाएगा, सीधा सीधा हम कर लेंगे। वैसे निकालना भी होगा तो हम वही सेम चीज़ कर लेंगे, बारह से इसमें भी गुणा कर लें तो ये हमारे पास आ जाएगा बारह हज़ार, ठीक है, इजी था ये। दूसरा चीज़ और देखेंगे थर्टी नंबर, जैसे ये टेन थीटा माइनस में फोर्टीन पाई किसके बराबर होगा, ठीक है, tan theta minus fourteen pi. तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास कि अगर पाई की बात करें तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं सात गुणे में टू पाई। किसी भी एंगल में, किसी भी एंगल में टू पाई का मतलब होता है तीन सौ साठ डिग्री, किसी भी एंगल में तीन सौ साठ जोड़ लीजिए या घटा दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, नो चेंज होता। कैसे, जैसे मान लीजिए आप यहां से शुरू किए, ये कोई क्वाड्रेंट था ऐसे, यहां से ऐसे शुरू किया, अगर तीन सौ साठ जोड़ेंगे तो वापस यहीं आएंगे और तीन सौ साठ घटाएंगे तो भी ऐसे घूम के यहीं पे आने वाले। तो तीन सौ साठ चार बार जोड़ लीजिए या दस बार जोड़ लीजिए या सात बार जोड़ लीजिए या घटा लीजिए, कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। इसलिए इसको नहीं भी छोड़ भी देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आंसर टेन थीटा जो रहेगा वही रहेगा, जो एंगल रहेगा उसमें जोड़ लेते हैं या घटा लेते हैं तो कोई नहीं फर्क पड़ता। अगर इसमें ये च-, तेरह के जगह पे हमारे पास पंद्रह रहता, चौदह के जगह पे, तो एक पाई यहाँ पे बच जाता, तो फिर उसको हमको सॉल्व करना पड़ता है कि क्या पॉसिबिलिटी है वहां से। लेकिन अगर ये सा-, मल्टीपल में है तीन सौ साठ के तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो हमारे पास क्या आंसर होगा, टेन थीटा ही आएगा सिर्फ।
सात के पावर बयालीस को अड़तालीस से भाग देने पे शेषफल क्या आएगा? जैसे देखिए ये, तो सात के पावर हमारे पास कितना है, बयालीस, और इसको भाग देना है अड़तालीस से, ठीक है, अड़तालीस से। तो हम एक ऐसा नंबर ऊपर में बनाने की कोशिश करते हैं जो इससे भाग देने पे या तो शेष एक आए या तो माइनस एक आए। तो हमको बहुत आसानी से दिख रहा है कि सात का स्क्वायर उनचास, ये तो उनचास हो जाएगा, उनचास अगर यहाँ कर लेंगे तो ऊपर में क्या आ जाएगा, इक्कीस, नीचे में अड़तालीस। अब अड़तालीस से इसमें भाग नहीं देना, सिर्फ उनचास में भाग देंगे तो कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, और रिमाइंडर भी कितना बचेगा, एक बचेगा। इसी एक का गुणा अगर इक्कीस बार करेंगे इसमें तो कोई चेंज होने वाला है नहीं, तो आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ऊपर में जब वन आ गया, यानी जिससे आप डिवाइड कर रहे हैं, अगर इससे छोटा नंबर आ गया तो वही रिमाइंडर हो जाता है। ये हमेशा अड़तालीस से छोटा कोई भी नंबर होगा, अगर बड़ा होगा तो डिवाइड करेंगे और छोटा है तो वही रिमाइंडर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, वन आएगा, मतलब तीसरा वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। और देखते हैं, मतलब अभी तक जो क्वेश्चन मिला है एक क्वेश्चन आपके लिए अच्छा था, बाकी सभी क्या थे। निम्नलिखित पाई चार्ट में एक महीने में विभिन्न श्रेणियों में बेची गई बिजली की इकाइयों का वो है कि ये दिया गया है, इंडस्ट्री अदर्स है, इंडस्ट्री में हमको कितना दिया गया है, पच्चीस परसेंट, या डोमेस्टिक सप्लाई है, स्ट्रीट सप्लाई है, तो इसके बारे में कोई डेटा दिया है। जैसे उसमें क्या बोला, उद्योगों के लिए आपूर्ति के अनुरूप क्षेत्र का केंद्रीय कोण ज्ञात करें। उद्योग मतलब जो हमारे पास था इंडस्ट्री वाले में कितना कोण गया है, देखिए उद्योग यहाँ पे है, कहाँ पे हमारे पास है इंडस्ट्री वाला, ये है पच्चीस परसेंट, तो तीन सौ साठ डिग्री की वैल्यू हंड्रेड परसेंट होती है। तीन सौ साठ डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, सॉरी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी होती है, तीन सौ साठ डिग्री। कैसे, क्योंकि परसेंटेज में ये पूरा हंड्रेड परसेंट, एंगल में तीन सौ साठ। पच्चीस बनाने के लिए चार से इसमें ब-, हम पच्चीस बनाने के लिए चार से भाग दे दिए तो चार से इधर भी भाग दे देंगे, तो ये आ जाएगा पच्चीस परसेंट की वैल्यू नाइन्टी डिग्री। कितना आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री। सही तो किया ना, चार नौ छत्तीस, तो इंडस्ट्री का बोला था तो आंसर क्या आएगा, नाइन्टी डिग्री। तो बहुत छोटा सा है और ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, नाइन्टी, बहुत कॉमन क्वेश्चन था। फिर से देखिए सोलह नंबर, संख्या P एक सौ पचास से पंद्रह परसेंट अधिक है, ठीक है, और K जो है P से पंद्रह परसेंट कम है, ठीक है, तो K बराबर है, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, पहले पंद्रह परसेंट बढ़ाना है और फिर पंद्रह परसेंट कम कर देना है, बस इतना ही करना है। तो ऐसे कॉमन तरीके से हो सकता है, एक सौ पचास का अगर पंद्रह परसेंट बढ़ा देते हैं तो किसी भी संख्या का दस परसेंट वो नंबर का एक अंक पे दशमलव लगाने पे होता है, तो ये पंद्रह आ गया, पंद्रह जोड़ दिए दस परसेंट, पाँच परसेंट उसका आधा हो जाएगा, मतलब साढ़े सात, पंद्रह और साढ़े सात मतलब हम बाईस दशमलव पाँच जोड़ेंगे इसमें, तो ये आ जाएगा एक सौ बहत्तर दशमलव पाँच। अब फिर से पंद्रह परसेंट इसको घटाना है, अब ये आ गया पॉइंट वाला केस, ठीक है, ये आ गया हमारे पास पॉइंट वाला केस के अब इस बार घटाना है तो पॉइंट में आएगा तो फिर यहाँ पे कैलकुलेशन करना होगा। अब यहाँ दो तरीके बचते हैं आपके पास कि या तो एक बार देखिए सक्सेसफुल लगा लीजिए, या, या तो दूसरा तरीका हम ये एक चीज़ और भी हम कर सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे देखें तो हमको पता है कि कोई संख्या एक बार पंद्रह परसेंट बढ़ाना है, एक बार घटाना है, तो हम सक्सेसिव भी लगा सकते हैं कि पंद्रह का स्क्वायर बटे में सौ, मतलब जो संख्या होगा वो दो दशमलव दो पाँच प्रतिशत कम हो जाएगी इस वाले से, एक सौ पचास से। तो एक सौ पचास से कम कौन सा है? देखिए ये वाला है क्या? नहीं है, ये तो कुछ ज़्यादा ही कम दिख रहा है, तो ये भी नहीं होगा। अब बच्चा ये दोनों थोड़ा सा आसपास तो हैं, दो परसेंट, तो दो परसेंट के आसपास। देखिए एग्जाम में कैसे टाइम बचाते हैं, मैंने वही बताया ना, पहले वाले तरीके से क्या था, कैलकुलेटिव भी था, टीसीएस का पैटर्न तो कैलकुलेशन आएगा। और ये कैसे आया, ये आता है जब हम कोई भी नंबर को सेम नंबर से बढ़ा के घटा देते हैं तो उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड कर देंगे तो इतना से कमी होती है। तो अब हमको क्या करना था, एक सौ पचास से ये कम होगा, तो कम होगा तो ये, ये आंसर ये बहुत कम है और ये बहुत ज़्यादा है, तो ये दोनों आंसर गलत हो गए। एग्जाम में कैसे टाइम सेव करना, यही चीज़ सीखना आपको। अब दो परसेंट घटाना तो दो परसेंट क्या होता है, दो अंक पे दशमलव लगता है। अब देखिए एक सौ पचास का दो अंक पे दशमलव लगा देंगे तो मतलब डेढ़ आ गया, डेढ़ दूना तीन, लगभग तीन कम होगा, लगभग अभी ढाई की बात है लेकिन हमने सिर्फ तीन ही कम किया, तीन कम किया तो लगभग देखिए ये तो हो नहीं सकता, मतलब ये भी गलत है और ये वाला आंसर सही हो जाएगा, डी वाला। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये कैलकुलेशन जब आप टाइम बचाएंगे, अगर आप बेसिक से करने चले जाएं या गुणा करने लगे कि ऐसे कर दिए एक सौ पचास था पहले पंद्रह परसेंट बढ़ा दिए एक सौ पंद्रह बटे में सौ, फिर घटा दिए पचासी बटे में सौ, फिर गुणा उड़ा करके निकालेंगे तो आएगा उतना ही, लेकिन ये करने में समय लगेगा। तो इतना नहीं करना, आपको लगाना है यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन, किसी भी तरीके से लगाएंगे तो गुणा करना ही पड़ेगा। अप्रोक्सीमेशन का मतलब हमको पता है कि इतना कम होगा, तो पूरा इतना भी कम करने के लिए हम टाइम नहीं लगाएंगे कि दो दशमलव दो पाँच परसेंट निकालें और फिर घटाएं, नहीं, ये भी नहीं करना है। आपको क्या करना है कि लगभग देखिए क्या होगा, कम होगा तो एक सौ पचास से आंसर कम आएगा, यानी ये दोनों आंसर गलत हो गए, बाकी ये दोनों में ये कुछ ज़्यादा ही कम है और ये वाला सही हो जाएगा, सबसे नज़दीकी आंसर ये अगर अप्रोक्सीमेशन आता है तो। फिर नेक्स्ट आते हैं छत्तीस और एक सौ अंठानवे का एच सी एफ क्या होगा। एच सी एफ एक ऐसी चीज़ है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो होता है कि जो सबसे छोटा नंबर है ना उससे बड़ा नहीं आ सकता आंसर। पहला चीज तो ये ढूंढना होता है ऑप्शन में, कहीं इससे बड़ा कोई आंसर तो नहीं दे दिया, तो ऐसा गलती तो नहीं हुआ इस बार, ठीक है। मतलब जो भी आंसर है इससे छोटा ही है। पहला तरीका से ये ढूंढना है कि अगर उससे बड़ा होगा तो उसको कट करेंगे, ऑप्शन में लगाना नहीं है, ठीक है। तो इससे छोटा है या इसके बराबर हो सकता है, तो अब ये सभी ऑप्शन है। अब दोनों में देखेंगे क्या नंबर कॉमन है, छः तीन नौ, और ये भी नौ से कट रहा है, नौ से कटने वाला नंबर देखिए ये भी है, ये नौ से नहीं कटेगा। अब बच गया हमारा एक ऑप्शन गलत हो गया, नौ से ये हो गया, गलत हो गया। फिर दूसरा ऑप्शन है कि क्या इसको काट के देखते हैं कि अब क्या ये किस नंबर से कट सकता है, चार से कटेगा। देखिए चार से कटा, चार नौ छत्तीस, चार इसमें नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत होगा क्योंकि चार नौ छत्तीस ये कट रहा है लेकिन इसमें चार है नहीं, क्योंकि लास्ट का दो डिजिट जो होता है ना चार से कटना चाहिए, तो ये नहीं कटेगा, तो ये वाला ऑप्शन गलत। दो से कटेगा, दो से कट गया, तो दो से ये कट गया हमारे पास, तो देखिए दो से दोनों में कट गया तो अट्ठारह आ गया यहाँ पे, जो दो से कटेगा ये वाला गलत हो गया, यानी आंसर क्या होगा अट्ठारह हो गया। अब ईजी तरीके से सोच लेते हैं तो दोनों में कॉमन नंबर क्या है, बहुत ईजी तरीके से निकल जाता है और हमेशा ऐसे ही नंबर आते हैं, लेकिन सबसे छोटे नंबर से शुरुआत करेंगे।
ठीक है, सबसे छोटे नंबर से शुरुआत करेंगे। बाकी जिनको भी ये पीडीएफ चाहिए, हाँ ये पीडीएफ चाहिए, ये टेलीग्राम ग्रुप में है, चालीस सेट है और आंसर की के साथ है, यहाँ पे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं जिनका अभी एग्जाम है मेंस का, ठीक है, या फिर आपको कोई भी एग्जाम देना है तो वहाँ पे काम करेगा, पूरी तरीके से आपको ये हेल्प करेगा। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, हम्म, अगर इसके अलावा मैं बात करूँ तो मैंने एक मैथ्स फाउंडेशन बैच लाया आप लोगों के लिए। Maths foundation batch, maths foundation batch में हम लाइव क्लासेस दे रहे हैं बहुत जीरो लेवल से, मतलब जो लोग एकदम पहली बार पढ़ना चाहते हैं मैथ्स उनके लिए है, जो ऑलरेडी पढ़े हुए हैं तो उनके लिए वो नहीं है, ठीक है। बहुत जीरो लेवल मतलब एकदम बेसिक से जिनको शुरू करना है, एकदम शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए ये काम आने वाला है वहाँ पे। और बाकी हाई लेवल चलेगा उसमें, लेकिन वो धीरे धीरे चलेगा। एक क्वेश्चन था, बहुत पुराना क्वेश्चन, अब सीजीएल में बहुत पहले पूछा जाता था, इसको फिर से 2022 में रिपीट किया गया था और आपको सीट में कराया भी जाता है। ये हीरे के एक टुकड़े की कीमत उसके वजन के वर्ग के अनुसार बदलती है, मतलब कि अगर वजन जितना होगा उसका वर्ग कर लेंगे तो उसका हमारा क्या होगा, वो उसकी वैल्यू के बराबर आ जाएगा। तो हीरा जो था इतने रुपए मूल्य को तीन टुकड़ों में काटा जाता है जिसका वजन इस अनुपात में होता है, काटने से होने वाली हानि। जैसे अगर मान लीजिए तीन टुकड़ों में काट दिया, तीन दो और एक, अगर इनको हम जोड़ लें, जैसे तीन दो पाँच एक छः, यानी कि ये हमारे पास छः आ गया। तो अगर ये छः ग्राम का पूरा रहता, मान लेते हैं कि पूरा एक साथ छः ग्राम का रहता, तो छः का स्क्वायर छत्तीस रुपये में बिकता, छत्तीस रुपये में बिकता। लेकिन अगर ये अलग अलग काट दिया गया तो तीन का स्क्वायर नौ रुपये में बिकेगा, ये दो का स्क्वायर चार रुपये में बिकेगा, ये एक का स्क्वायर एक रुपये में बिकेगा। तो इन सभी को जोड़ दें तो नौ चार तेरह एक चौदह रुपए में बिकेगा। तो यहां से यहां जो हानि हुई ना वही पूछा है। देखिए इसमें चौदह घटा लेंगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, बाईस रुपए की क्या हो गई, हानि हो गई। यही आपसे पूछा गया, यानी जो आंसर आएगा वो बाईस के मल्टीपल में आएगा। बाईस का मल्टीपल मतलब ग्यारह के मल्टीपल में आएगा। तो ग्यारह के मल्टीपल मतलब कैसे ढूंढेंगे, ऐसे आठ सात पंद्रह और छः तीन नौ घटा लेंगे, ग्यारह से नहीं कटेगा। इसमें देख लीजिए आठ सात पंद्रह तीन एक चार, ये ग्यारह आ गया, ये कट गया। तो अगर एक ऑप्शन मिलता है तो सीधा सीधा आप निकाल सकते हैं कि कौन सा वाला ऑप्शन ग्यारह से कट रहा है। एक तो ये हो गया, नहीं भी आ रहा है तो छत्तीस बराबर दिया है सिक्स जीरो एट फोर, तो ये जितना गुना पे होगा उतना गुना पे इसको कर लेंगे तो ये आ जाएगा सैंतीस सौ अट्ठारह। ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए एक तो कैलकुलेशन कर सकते हैं, दूसरा ऑप्शन को हिट एंड ट्रायल लगा सकते हैं। ये टाइम आपको यहाँ पे सेव करेगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक वस्तु का अंकित मूल्य इतना दिया है, त्योहारी सीजन के कारण एक निश्चित प्रतिशत छूट की घोषणा की जाती है। राजू कम कीमत पर एक वस्तु खरीदता है, इसे इतने रुपए में बेचता है और इतने प्रतिशत का लाभ कमाता है जिसके प्रतिशत छूट की पेशकश की गई थी। अब देखिए क्वेश्चन में ये बोला गया है ना कि अंकित मूल्य ये है और सीजन के कारण कुछ हमको डिस्काउंट दिया गया, तो राजू कीमत पर एक वस्तु खरीदता है कम कीमत वस्तु का और इतने रुपए में बेच देता है और इतने परसेंट का लाभ कमाता है, कितने प्रतिशत की छूट दी गई थी। मतलब अगर हम इसमें बात करें तो हमारे पास क्या होता था कि जैसे कोई नंबर को अगर हम कम करके उसके बाद भी हम उस पर छूट भी दे रहे हैं, उसके बाद भी हमको लाभ हो रहा है, मतलब ये जो प्राइस है ना, ये भी हमारे पास क्या है, कहीं ना कहीं, हाँ कहीं ना कहीं ये वाली वैल्यू भी हमारे पास क्या है कि सेलिंग प्राइस जो है इससे क्या होगा, इस पे इतने प्रतिशत का लाभ हो रहा है। तो छूट कितनी दी गई थी वो देखना है आपको कि यहाँ पे देखिए तो सीपी और एमपी का जो अनुपात होता है, अगर अनुपात से लगाना चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर जिनको ऐसे लगाना है कि सीपी माइनस सीपी और एमपी का जो अनुपात होता था वो ऐसे चलता था, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट और हंड्रेड प्लस प्रॉफिट। तो अगर हम ऐसे कर लें तो देखिए अगर इसमें हम दोनों तरफ से निकालें तो डिस्काउंट हमारे पास देखिए लाभ दिया तो ये कर लेंगे और डिस्काउंट की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं। और सी पी एम पी का जो अनुपात है देखिए अंकित मूल्य ये है और ये सेलिंग प्राइस किया तो इसका हम क्रय मूल्य निकालेंगे पीछे जाके, तो वहाँ से भी हम लगा सकते हैं। अगर उसके अलावा भी देखें, हाँ अगर उसके अलावा भी देखें तो एक चीज़ हमेशा समझिएगा कि अगर हमको लाभ हो रहा है ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत का, कितने का हो रहा है, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत का, और क्वेश्चन में क्या बोला, the mark price of an article और कुछ सीजन के कार्ड या जो भी बोले, certain percentage discount declared, Raju buyed an article at a reduce price and sell it, इस प्राइस पे अगर सेल करता है तो भी उसको प्रॉफिट होता है इतना का। मतलब अगर हम यहाँ से देखें, मान लीजिए ऐसे सोचिएगा कि सौ रुपये का सामान था, अब इजी तरीके से समझिए बेसिक से, मान लीजिए सौ रुपये का सामान था, इसको हमने बेच दिया कुछ रुपए में, हमको नहीं पता कितने में बेचा, ठीक है। अब बेचने के बाद हमने खरीदा उसको और फिर हमने सौ ही रुपये में बेच दिया, कितने बेच दिया, सौ रुपये में, ये सेलिंग प्राइस, और ये खरीदा था कुछ डिस्काउंट पे, यहाँ से जो हमको लाभ है वो है ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत का, कितने का, ग्यारह, मतलब अगर ये ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट इससे बढ़ा है तो इससे ये यहाँ पे क्या होगा, कुछ ना कुछ तो कम ही हुआ होगा। अब ये ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट बढ़ा, मतलब ये हमारे पास एक सौ ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत की वैल्यू हमारे पास सौ रुपये है। तो यहाँ से हम हंड्रेड परसेंट की वैल्यू जो निकालेंगे यहाँ से कि इसकी वैल्यू आ जाएगी जहाँ से हम डिस्काउंट की बात करेंगे। तो देखिए अगर हम ग्यारह दशमलव पाँच से कोई चीज़ बढ़ाए हैं, किसी भी चीज़ को अगर ग्यारह दशमलव पाँच से बढ़ाएंगे ना तो घटेगा क्या, हाँ घटेगा क्या, जैसे अगर मान लीजिए अगर हम किसी चीज़ को बीस परसेंट से बढ़ाते हैं, कितने से घटता है, सोलह से ही दो बढ़ा, दस से घटाते हैं तो नौ से घटता है, मतलब उससे कम से घटता है। तो अगर उससे कम से घटेगा तो यहाँ जो वैल्यू का डिफरेंस आएगा ना, ये इससे छोटी वाली वैल्यू आएगी, क्या आएगी, इससे छोटी वाली है, यानी इससे बड़ा आंसर की अगर हम बात करें तो ये दोनों तो वैसे ही गलत हो गए, ये दोनों आंसर मतलब कि हम अप्रोक्सीमेशन लगा रहे हैं, यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू पे नहीं जा रहे हैं क्योंकि यहाँ कैलकुलेशन करना पड़ेगा। ग्यारह सोलह पाँच है, या तो आप इसको रेशियो से करिए या तो जैसे भी करिए, तो वैल्यू में हमारे पास कैलकुलेशन होगा, तो इससे छोटी आएगी। अब इस छोटी में देखिए दो ऑप्शन बच गया कि देखिए ये भी है और ये भी है, तो यहाँ ग्यारह दशमलव पाँच है, तो जो सबसे नज़दीकी वैल्यू अगर हमारे पास दिख रही है यहाँ से कि अगर यहाँ से हम कम कर रहे हैं इससे छोटी वैल्यू का डिफरेंस बनेगा, तो ये वाला भी ग्यारह के पास ही में हमारे पास है, तो हम इस वाले की तरफ जा सकते हैं अगर एग्जाम में हमको टाइम नहीं मिलता तब के लिए, नहीं तो फिर हमको बेसिक से लगाना होगा। यहाँ से इसकी वैल्यू निकालेंगे कि चलिए ये वाली वैल्यू आ गई और ये वाली वैल्यू हमारे पास आ जाएगी, मैं बता भी दे रहा हूँ कितना आ जाएगी ये हमारे पास, कि अगर एक सौ ग्यारह दशमलव पाँच की वैल्यू आ गई तो ये हमारे पास आ जाएगा एक सौ एक सौ नवासी दशमलव सात के आसपास आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगी। तो हमको अगर ये पता चल गया कि नवासी दशमलव सात है तो ये इससे कितना परसेंट का डिस्काउंट है, तो आप बोलेंगे दस दशमलव तीन परसेंट का डिस्काउंट है। तो ये भी कर सकते हैं, एक अप्रॉक्सीमेशन से भी लगा के टाइम अपना सेव कर सकते हैं, क्योंकि आजकल ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे आपको। लेकिन हाँ, अब ये जैसे आपने लगाया कितना क्वेश्चन, अभी तक आप लगभग बीस क्वेश्चन के आसपास पहुंच गए, तो बीस क्वेश्चन में ये हंड्रेड परसेंट है कि चार से तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कैलकुलेटिव दिए जाते हैं आपको टाइम वहां पे। तो कहीं टाइम आप सेव करेंगे ना तो कहीं लगाएंगे, जैसे ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, इतना भी नहीं कि बहुत ज़्यादा नहीं होता, एक औसत ही आता है, मॉडरेट आता है, लेकिन टाइम ज़्यादा लगता है, तो वहाँ टाइम आपको देना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन एकदम ईजी वाला आ गया कि अगर x plus one by x की वैल्यू हमारे पास माइनस दो है, तो यहाँ पे क्या होगा, x की वैल्यू हमने क्या कर लिया, माइनस वन रखते हैं। अगर लास्ट टाइम भी मैंने बताया था, अगर दो रहता तो क्या रखते हैं हम, प्लस वन रखते हैं। तो यहाँ माइनस वन आ गया, तो देखिए ये क्या दिया है, यहाँ रख लेंगे माइनस वन तो ये माइनस वन आएगा, यहाँ माइनस वन रखेंगे तो ये भी हमारे पास माइनस वन आ गया। बारह है तो ये वाला क्या आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा, ये ये भी क्या आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा। अब यहाँ से अगर हमारे पास देखा जाए, अगर देखा जाए तो कौन सा कट जाएगा, ये इससे कट गया और ये इससे कट गया, और ये आंसर कितना आ गया, जीरो आ गया। बस ये कॉमन क्वेश्चन था, इसमें टाइम नहीं लगाना था ज़्यादा। फिर आता है हमारे पास नेक्स्ट, मध्यानुपाती क्या होता है। मध्यानुपाती कभी पूछा जाता है दो संख्याओं का, तो उन दोनों का आपस में गुणा करके वर्गमूल निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो हम यहाँ कॉमन क्या ले सकते हैं, कॉमन कुछ भी नहीं है, दो कॉमन। देखिए अगर दो कॉमन ले लेंगे इस वाले में तो ये बचेगा कितना, थ्री प्लस रूट टू बच जाएगा, और ये वाला कितना बच जाएगा हमारे पास, ये वाला three minus two root two है ये, ठीक है। ये वाला देखिए कितना आएगा, देखिए तो ये लिख सकते हैं तीन गुणे दो, इसको टू रूट टू लिख सकते हैं, दो कॉमन लेंगे तो three plus root two, three minus root two. तो यहाँ से देखिए इसको सॉल्व करा दिया अगर, तो इधर दो है हमारे पास, इन दोनों गुणा होता ना तो एक ए प्लस बी एक ए माइनस बी, तीन गुणे तीन नौ, दो गुणे दो माइनस में कितना आ जाएगा चार, ठीक है। तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा रूट में, आ, ये इसमें घट जाएगा, अच्छा ये दो आ गया ना, सॉरी, ये सात, सात दूना चौदह, तो रूट में कितना आ जाएगा चौदह आ जाएगा। कौन सा वाला आ जाएगा, ये रूट टू रूट टू का गुणा करेंगे तो दो आएगा, चार नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप निकाल सकते थे कि ईजी सा क्वेश्चन है। और कुछ क्वेश्चन देखिए मैक्सिमम क्वेश्चन ईजी ही आप देखेंगे। एक्स एक्स माइनस वाई की वैल्यू वन दिया है और ये लगभग हमारे पास कितना है इकतालीस दिया है स्क्वायर करने पे, मतलब छोटे छोटे नंबर मानने हैं। हमने एक मान लिया पाँच, एक को मान लिया चार, पाँच में से चार गया एक, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह, इकतालीस, मतलब पाँच चार नौ, ये पूछा गया था तो एक पाँच एक चार, दोनों जीरो से बड़ा ही मानना है, माइनस में मतलब नहीं मानना है। जीरो से बड़ा देने का कंडीशन का मतलब है कि माइनस में मत मानिए, और जीरो भी मान सकते हैं, इसमें बराबर भी लिखा हुआ है, मतलब माइनस में नहीं जाना है, जीरो को लेकर सकते हैं, मतलब होल नंबर लेना है हमको, जो भी वैल्यू लेनी है इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तेईस नंबर, इसका लेवल क्या दिया गया है कि अभी तक हमको तो दो क्वेश्चन ठीक ठाक देखे, ठीक है। एक्स वाई जेड और जी एस टी ये सिमिलर दिया हुआ, ये सिंबल सिमिलर का होता है, तो हम ऐसे लिखेंगे एक्स वाई जेड और ऐसे लिखेंगे यहाँ पे जी एस टी, ठीक है, जी एस टी ये सिमिलर है। तो क्वेश्चन में एक्स वाई और जी एस का अनुपात दिया, एक्स वाई यहाँ पे है दो और जी एस यहाँ पे है कितना तीन। एक्स वी भुजा वाई जेड का माध्यिका है, Y Z X V, X V, X V कहाँ गया, एक्स वी जो है वाई जेड का माध्यिका, वाई जेड का मतलब यहाँ से यहाँ तक हमने एक वी बना लिया, एक नया चीज, ठीक है। तो ये माध्यिका का मतलब होता है ये दोनों बराबर बराबर है। और जी डी भुजा एस टी की माध्यिका है, इसकी माध्यिका यहाँ पे है जी डी, ठीक है, मतलब ये डी आ गया। तो why we क्या क्वेश्चन में पूछा गया है, वाई और वी और एस डी का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा। why we कहाँ पे है थोड़ा देखिएगा, ये वाली वैल्यू, ठीक है, ये हमारे पास ये वाली वैल्यू है। तो एक चीज आपको समझना होगा कि कभी भी भुजाओं में जो होता है हमारे पास, अगर आप वो करते हैं कि कोई भी नंबर होता है तो जो साइड का अनुपात होता है ना वही मीडियन का भी होता है, जो साइड का होता है वही हमारे पास क्या होता है, मीडियन का होता है। तो अगर इनका साइड का अनुपात ये दो तीन है ना, तो इस साइड का अनुपात भी दो तीन ही आएगा और इस साइड का अनुपात भी दो तीन आएगा, क्योंकि माध्यिकाओं में सभी भुजाओं का अनुपात संगत भुजाओं का अनुपात समान होता है, माध्यिकाओं का समान होता है, पेरीमीटर का समान होता है, हाइट का समान होता है, इन रेडियस सेम होते हैं, समान होता है अनुपात, सरकम रेडियस अनुपात वही आने वाला है, पेरीमीटर का अनुपात भी सेम आएगा। तो अगर ये दो तीन है ना तो ये भी दो तीन मान सकते हैं अनुपात में, बस इन्हीं का हमको स्क्वायर कर लेना, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, बस इतना ही करना है। सेम अनुपात होते हैं सभी साइड का, आधा है तो ये भी आधा होगा, और छोड़ा और छोड़ा कैलकुलेटिव बनाना तो इसका आधा एक कर लीजिए, इसका आधा डेढ़ कर लीजिए, बाद में उतना ही आएगा, चार बटे नौ ही आएगा। तो यानी पहला वाला आंसर क्या होगा हमारे पास, सही होगा। तो ठीक था, बहुत मुश्किल नहीं, लेकिन अगर आप सिमिलरिटी पढ़े हैं तो बहुत टास्क नहीं है। फिर क्वेश्चन में क्या दिया गया, चार क्वेश्चन है आपके डीआई के, ध्यान समझिएगा, डीआई बहुत इंपॉर्टेंट है। विकास ने बाइक की कुछ दूरी तय की और वह 40 परसेंट को 40 घंटे में करता। हम मान लेते हैं 100 परसेंट दूरी थी, 40 परसेंट को 40 की स्पीड से चलेगा तो इसको एक घंटा लग जाएगा। सौ पच्चीस, पचास परसेंट को 25 की स्पीड चलेगा दो घंटा लग जाएगा। 10 परसेंट को 10 की स्पीड से चलेगा तो इसको भाग देंगे तो एक घंटा लगेगा। दो, एक, दो, तीन, एक, चार, मतलब 100 परसेंट को चार घंटे में चलेगा तो 25 की स्पीड थी औसत। कितनी स्पीड थी, 25 की। कॉमन क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। डिस्टेंस अपान में क्या कर लेंगे हम, स्पीड तो टाइम आ जाएगा, और औसत स्पीड क्या होती है कि सभी दूरी का योग बटे में सभी टाइम। तो दूरी, सभी दूरी कितनी है, चालीस, पचास और दस, सौ परसेंट दूरी हो गई। टाइम कैसे निकलेगा, इसमें एक बार में, इससे दो बार में, उससे एक बार में, तो चार घंटे से डिवाइड कर लिया, क्योंकि एग्जैक्ट दूरी तो दिया नहीं है तो आपको भी एग्जैक्ट मानने की क्या जरूरत है। पच्चीस नंबर, नीचे दी गई तालिका में छह कंपनियों द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन को दर्शाया गया है, ठीक है। ये अलग अलग है, प्रोडक्शन इनका दिया हुआ, ये कुछ कंपनी है। अब क्वेश्चन में क्या पूछा ये देखना है। कंपनी जी द्वारा रेफ्रिजरेटर के उत्पादन, कंपनी द्वारा उत्पादन का अनुपात, अब ये कौन से कंपनी, ये थोड़ा सा हिंदी में छूट गया, अच्छा आई है, तो आई द्वारा उत्पादन का अनुपात कितना है, तो जी और आई का अनुपात निकालना मतलब बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिए जी हमारे पास यहाँ है आई हमारे पास जीरो से जीरो वैसे ही कट जाएगा, दो से ये तेरह बार में, दो से ये ग्यारह बार में। तो इसमें तो हमको नहीं लगता कि कुछ करना था, ये तो बहुत कॉमन सा क्वेश्चन था, बस क्वेश्चन पढ़ के हम इजी तरीके से निकाल सकते हैं। तो तेरह और ग्यारह का अनुपात ये वाला था। बाकी सेट सभी हम लोग आगे करेंगे अभी। तो आप यहाँ तक देख पा रहे हैं कि अगर इस क्वेश्चन को, सभी क्वेश्चनों को करना हो कॉमन तरीके से, तो मैंने आपको पूरा समझाया, लेकिन अगर आप मेंटली करना चाहते हैं तो दस मिनट बहुत सफिशियंट टाइम होता है। चलिए किसी को थोड़ी शुरू में प्रैक्टिस, आप कम से कम चालीस सेट अगर ये लगा लेते हैं पूरी तरीके से, तो दस मिनट में आप बड़े आसानी से कर लेंगे। कि कुछ क्वेश्चन देखिए कितने क्वेश्चन मिले, दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो थोड़ा कैलकुलेटिव थे, बेसिक चीज़ अगर आपको पता थी तो कर सकते हैं। और कुछ क्वेश्चन ट्रिक वाले कैसे क्वेश्चन आए थे, कुछ जगहों पे कैलकुलेशन वाले ट्रिक यहाँ का यहाँ पे यूज़ हुआ, जैसे कहीं ऑप्शन के मल्टीपल का यूज़ था कि जैसे कोई नंबर ग्यारह से कट रहा कैसे कर लेंगे, कोई डिविजिबिलिटी वाला क्वेश्चन था वहाँ से कर सकते थे, एस सी एफ वाले क्वेश्चन को हम लोग लगा सकते थे ऑप्शन से, तो जो क्वेश्चन ऑप्शन से लग सकते हैं वो कर लेंगे। मेंसुरेशन में कोई क्वेश्चन इसमें था नहीं, नहीं तो मेंसुरेशन में भी डिस्कस करेंगे। शायद था एक अनुपात वाला था, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन, बस बेलन का रेडियस और वो दिया था, एक क्वेश्चन दिया हुआ था। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बाकी चीज़ें हम लोग करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए सिर्फ इतना ही, ठीक है, और बाकी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.